नमस्कार, आप देख रहे हैं RK Dangi चैनल और मैं RK Dangi. जैसा कि बहुत दिनों से आपको इंतजार था, तो जो आपका ncvt का रिजल्ट दोस्तों आज आ चुका है। ये रिजल्ट किन का आया है वो हम वीडियो में बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तो जो भी बच्चे जो अभी रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे वो जल्दी से अपना रिजल्ट स्टेटस देख लें। कुछ उसमें गड़बड़ी हो तो तुरंत अपने इंस्टीट्यूट से संपर्क करें। चलिए हम बता देते हैं, आज 30 मई को जो है सेकंड ईयर का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इलेक्ट्रीशियन फिटर जो सेकंड ईयर की एग्जाम हुई थी उनका रिजल्ट आज अपलोड कर दिया गया है। हो सकता है अगर आप चेक करें तो अभी नेटवर्क की वेलोसिटी ट्रैफिक ज़्यादा है mis portal पर, तो आपको हो सकता है देखने में समस्या आ रही हो, तो आप रात में देखें या कल देखें, अभी आप देख सकते हैं। तो आप अपना रिजल्ट स्टेटस जल्दी से चेक कर लें, क्योंकि ये सेकंड ईयर का रिजल्ट आया। सेकंड ईयर आप समझिए, जिनका 2018 में एडमिशन था, जिनका फाइनल ईयर था 2020 में, उनका रिजल्ट आ चुका है। तो वो रिजल्ट आपको कैसे चेक करना है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, गूगल पर ncvt mis portal डालना है। ncvt अगर आप डालेंगे तो एक पोर्टल खुल जाएगा, उस पोर्टल का होम पेज है ये, कई बार इसकी डायरेक्ट मैं लिंक भी दूंगा। इसमें आपको क्या करना रहता है, आप देखिएगा ये आपका पोर्टल है। इसमें आप चलिए हम थोड़ा सा बैक चलते हैं। मैंने क्या डाला है, ncvt mis portal में जैसे ही डालूंगा तो ये जब से सबसे ऊपर जो दिख रहा है वहाँ पर तो आप डायरेक्ट उसका होम पेज खुल जाएगा। आपको क्या करना है, ट्रेनी मार्कशीट पर क्लिक कर देना है। जो ट्रेनी मार्कशीट बनी हुई है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ट्रेनी मार्कशीट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ये आपका क्राइटेरिया खुल जाएगा। यहाँ आपको क्या डालना है, अपना Roll number डालना है जो कि 18 से चालू होगा, 180 से ये डालना है, या आपका Registration number से भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप डायरेक्ट अपना Roll number डालें। Roll number डालने के बाद आपको यहाँ से एग्जाम सिस्टम आपको सिलेक्ट करना है, एनुअल कर दिया आपने। यहाँ से आपको एग्जाम का ईयर कौन सा करना है, जुलाई 2020 सिलेक्ट करना है। अभी अभी ये यहाँ से आप जैसे ही अपना यहाँ पर Roll number डालेंगे पूरा और ये डालेंगे तो फिर यहाँ पर आपको एग्जाम सेशन बताने लगेगा। तो सबसे ज़रूरी है, सबसे पहले आपको 180 से आप पूरा अपना Roll number डालें यहाँ पर और फिर ये डालें, और यहाँ पर आपको क्या करना है, जुलाई 2020 वाला आपको एग्ज़ाम ईयर सिलेक्ट करना है, ईयर, ठीक है। ये आप सिलेक्ट करेंगे, सर्च करेंगे तो आपके पूरे मार्क्स आ जाएंगे। एक तरीका ये है चेक करने का। दूसरा तरीका एक और मैं बता दूं, जैसा ही आपने जो होम पेज खुलेगा आपका, जैसा ही उस होम पेज पर आपको क्या करना है, ट्रेनी प्रोफाइल पर जाना है। ट्रेनी प्रोफाइल पर भी हमने बहुत वीडियो बनाए हैं, तो वो ट्रेनी प्रोफाइल से भी आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ट्रेनी प्रोफाइल पर जाकर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। देखिएगा अभी आपका जैसे ही पोर्टल खुलेगा तो उस पोर्टल पर आपको क्या डालना है, अपना ट्रेनी प्रोफाइल सर्च करना है। देखिएगा कहाँ से आता है ट्रेनी प्रोफाइल, ये ट्रेनी प्रोफाइल दिख रहा है आपको, ट्रेनी प्रोफाइल पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने ट्रेनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो ट्रेनिंग प्रोफाइल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपको आपका Registration number डालना रहेगा। ये जो आपका Roll number है वन एट से चालू, उस Roll number में स्टार्टिंग के दो जीरो हटा के आपको आर लगा देना, आर वन एट से चालू कर देना। फिर आप अपना जो एडमिट कार्ड है उसमें से ही सारी की सारी डिटेल भरें, वो ट्रेनिंग प्रोफाइल पर क्लिक करें तो वहाँ पर आप सबमिट जब करेंगे, एक दो बार में हो सकता है ना आए, तो वो सारा का सारा डाटा आप वहाँ पर शो हो जाएगा। मतलब वहाँ से आप अपनी ओरिजिनल मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। तो जितने भी जो लोग इंतज़ार था जिनको रिजल्ट का, उनका रिजल्ट आ गया है दोस्तों। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, भले ही आपका कोई भी दोस्त हो, साथी हो, और बहुत जल्द एक या दो दिन में आपका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ जाएगा। ये रिजल्ट रेगुलर का है, इस रिजल्ट को आप देखें, अभी अभी अपलोड की प्रोसेस चालू है, तो हो सकता है फर्स्ट ईयर का भी कुछ देर बाद आ जाए। तो चेक आपको वैसे ही करना है, जहां आपका सेकंड ईयर का चेक कर रहे थे वहीं आपसे आपको फर्स्ट ईयर का भी चेक करना है। तो कैसा लगा वीडियो ये कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही वीडियो हम लगातार आपको लेके आते रहते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। ये वीडियो इस तरह के और वीडियो आप रियल टाइम में आपको मिल सके इसके लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।